दोस्तों गुरु पुडुमा तेवार नेपाल और भारत में मनाया जाता है ये तेवार अध्यात्मिक और स्टैक्षिक सिक्षिकों को समर्पित है ये तेवार परंपरागत रूप से हिंदुओ, जैन, मारवाड़ी और बौधो दोरा मनाया जाता है ताकि वे अपने टीचर् प्रती सम्मान और अपना अभार व्यक्त कर सकें गुरु पुडुमा उस्तव हिंदु महिने के अशार यानि की जून जुलाई के महिने में पुडुमा दिबस पर मनाया जाता है क्योंकि ये भारत और नेपाल के हिंदु केलेंडर में जाना जाता है तो इसी लिए दोस्तो को प्रेजरो करना था कि जैसे ही मैं अपनी नई वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों गुरु पुडुमा को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन यानि की आसाल पुडुमा को वक्ति भाव के साथ मनाया जाता है इस दिन गुरुओं का सम्मान किया जाता है और उनका अशिरवात प्राप्त किया जाता है शास्त्रों में गुरु की विशेश महिमा बताई गई है गुरु के बिना ग्यान की प्राप्ती नहीं होती है दोस्तों कहा जाता है कि ग्यान ही के अंधिकार को दूर कर सकता है असाड मास में गुरु पूर्मा का पर्व मनाया जाता है असाड मास को हिंदू के लेंडर का चौथा मास माना गया चलिए बात करते हैं गुरु पूर्मा के महत्तु के बारे में इस दिन को हिंदू धर्म ग्रंतों के अनुसार महा भारत के रचाईता कृष्ण द्रेपा यन व्यास चंड दिवस भी माना जाता है। वे संस्कृत के महान विद्वान थे। महा भारत जैसा महा काव उन्हीं की देन है। इसी के 18 अध्याय में भगवान स्री किष्ण गीता का उपदेश देते हैं। सभी 18 पुराणों के रचाईता भी मार्शी वेद्व्यास को माना जाता है। वेदों को विभाजित करने का श्रे भी इनी को दिया जाता है। इसी कारल इनका नाम वेद्व्यास पड़ा था। वेद्व्यास जी को आदी गुरु भी कहा जाता है। इसलिए गुरु पूर्मा को व्यास पूर्मा के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों कि आपको पता है कि गुरू पूर्मा को वर्षा रितु में ही क्यों मनाया जाता है। चलिए बात करते हैं, भारत वर्ष में सभी रितु का अपना ही महतु है। गुरु पूर्मा को खास दौर पर वर्शरितु में ही क्यों मनाया जाता है, इसका भी एक कारण है, क्योंकि इन चार माह में ना अधिक गर्मी होती हो और नहीं जादा सर्दी, ये समय अध्यान और अध्यापन के लिए अनकूल रहता है, इसलिए गुरु चडल में उपस शि थी है वो है 23 जुलाई 2021 से 24 जुलाई 2021 तक यानि कि 23 जुलाई 10 बचकर 42 मिनट से शुरू होगी और जो अंतिम्ति थी यानि कि 24 जुलाई तक जो रहने वाली है समाप्त होगी जाके 8 बचकर 5 मिनट पर दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया साथ ही वीडियो को लाइक करें जादा से जादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करें फैमली में शेयर करें और हाँ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं नेक्स वीडियो में